क्या इंटेलिजेंस मिली कैप्टिन दंगी को हलो दोस्तो मेरा नाम है इस्प्रीह मैं हूँ आज के लिए आपकी होस्ट और दोस्त और आज मैं ख़बर लेकर आई हूँ फिल्म सोल्जर टू के बारे में तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे इंडिन आर्मी पैरा स्पेशल फोर्स कमांडो के बारे में जिसने दुश्मनों की दो गोलिया लगने के बाद भी तीन आतंगवादियों को मिट्टी में मिला दिया था हम बात कर रहे हैं इंडिन आर्मी के पैरा स्फ कमांडो काप्टन जैदेव दंगी जिनका रोल प्ले करेंगे बॉबी देओल के बारे में हर्याना के मदीना गाओं में जन्मे जैदेव ने अपनी 12th कम्प्लीट करने के बाद National Defense Academy का एक्जाम क्लियर करके NDA जॉइन कर लिया था Indian Military Academy में अपने बैज के टॉपर्स में से एक रहे काप्टन जैदेव दंगी को आये में की ट्रेनिंग पूरी होने के बाद राष्ट्य राइफल्स की 3rd बिटालियन में पोस्ट कर दिया जाता है जोन 2014 में पैरा Special Forces जॉइन करने के बाद काप्टन जैदेव दंगी को पुलवामा डिस्ट्रिक के सब डिस्ट्रिक्त राल में डिप्लॉई कर दिया जाता है अभी कुछ महीने पहले ही 14 February 2014 के दिन काप्टन जैदेव दंगी की सगाई रितू के साथ हुई होती है और अब दो महीने बाद यानि अगस्त 2014 में उन दोनों की शादी भी होने वाली होती है वो दोनों अकसर एक दूसरे से कॉल पर बाते किया करते थे ऐसे ही 19 जून 2014 को काप्टन दंगी के पास रितू का कॉल आता है लेकिन काप्टन दंगी कॉल पिक करके रितू से थोड़ी देर में कॉल करने को कहते है और हरवडी में कॉल कट कर देते ये सुनने के बाद रितू काफी घबरास ही जाते है क्योंकि जब पिछली बार काप्टन दंगी ने हरवडी में कॉल कट किया था तो बाद में रितु को न्यूस में पता चला था कि त्राल में एक आतंगवादी माला गया है और इस बार भी काप्टन दंगी ने बड़ी हरवडी में कॉल कट कया है यही कारण होता है कि रितु काप्टन दंगी के कॉल कट करने से बहुत जाता खबरा जाती है कॉल कट करने के बाद काप्टन जैदीर दंगी जल्दी से अपनी टीम के पास पहुँचते है उन्हें खबर मिली होती है कि त्राल के बच्छो गाउ में एक आतंगवादी घर में छुपा हुआ है कैप्टन दंगी जब इस आतंगवादी का नाम जानते हैं तो वो काफी excited हो जाते हैं क्योंकि आतंगवादी को याम आतंगी नहीं था बलकि साउथ कश्मीर में आतंग का नाम बन चुका हिजबुल मुझाहिदीन का area commander आदिल एहमद मीर था जिसका role play करेंगे मीर सर्वर कैप्टन जैदेव आदिल काफी time से पकड़ने की कोशिश कर रही थी लेकिन आदिल कैसे ना कैसे करके बची जाता था आदिल एहमद मीर बुर्हान वानी सहित हिजबुल मुझाहिदीन के कई खुंखार आतंगवादियों को ट्रेनिंग दे चुका था और इसके साथ ही आदिल कई सारे security personals की death के लिए भी जम्मेदार था कैप्टन जैदेव दंगी आदिल एहमद को जिन्दा या मुर्दा पकड़ने के लिए अपनी टीम के साथ एक आमड वहिकल में बैट कर बच्छू गाओं की तरफ जाने लगते हैं वही दूसी तरफ हर्याना के रोतक में रितू कैप्टन दंगी की कॉल का वेट कर रही होती है और यही विश्च कर रही होती है कि तराल में सब कुछ ठीक हो कैप्टन जैदेव दंगी आदिल एहमद मीर को काफी लंबी टाइम से जानते थे इसलिए वह सोच रहे होते हैं कि आदिल जैसा खुंखार और experience आतंगवादी इतनी आसानी से security forces के हाथ तो नहीं आ सकता कहीं इसके पीछे आदल की कोई चाल तो नहीं है लेकिन कैप्टन दंगी अच्छी से जानते थे कि अगर आदल जिन्दा या मुर्दा पकड़ा गया तो ये हिजबुल मुझाहदीन की कमर तूट जाएगी इसलिए वो द्यादा ना सोचते हुए अपने seniors के orders को follow करते हुए सीधा बच्छुगाओं जाने लगते हैं 19 जून 2014 को शाम पाच बजे कैप्टन दंगी अपनी टीम के साथ बच्छुगाओं के बाहर पहुँच जाते कैप्टन दंगी की टीम में राश्टर राइफल्स और जमुएन कश्मीर के special operation group के officers शामिल थे कैप्टन दंगी और उनकी टीम अपने आमट वहिकल से उतर कर बच्छुगाओं के उस घर की तरफ बढ़ना शुरू करते हैं जिसमें आदिल के छुपे होने की खबर मिली होती है और जब वो अपनी target location के पास पहुशते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जस आदमी के घर में आदिल एहमद छुपा हुआ है उस आदमी के पास तीन घर है और वो तीनों घर एक ही compound में है और एक दूसरे से चिप के हुए है अगर आदिल एहमद वहाँ पर मौझूद है तो वो उन तीनों में से किसी एक घर में हो सकता है आदिल एहमद को पकड़ने वाला ये operation पहले से ही कई गुना मुश्किल हो चुका था तो किस घर में मौझूद है आदिल एहमद मीर क्या क्याप्टन जैडेप आदिल एहमद को पकड़ने में होंगे सफर जानेंगे हम अगले वीडियो में दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक कीजिए दोस्ते के साथ शेर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल बॉलिग्राद स्टूडियो को